Hello guys, myself Soumya and I welcome you on this beautiful channel Neetbioworld. So today we are going to study about the third part of uh, class 9th chapter tissue. Uh, जैसे कि आप जानते हो कि हमने टिश्यू चैप्टर के दो पार्ट्स अपने कंप्लीट कर लिए थे, तो आज हम बात करने जा रहे हैं टिश्यूज चैप्टर के थर्ड पार्ट के बारे में, जिसमें हमारे आते हैं parenchyma, collenchyma एंड sclerenchyma. ठीक है, और ये तीनों जो टिश्यूज़ हैं ये टाइप्स ऑफ permanent tissue हैं। ठीक है, तो today's topic is types of permanent tissue. First tissue is parenchyma. अब आप सोच रहे होंगे कि parenchyma का एक्चुअल मीनिंग क्या होता है। तो parenchyma, parenchyma का एक्चुअल मीनिंग होता है पैर, पैरा मतलब बिसाइड, ठीक है, बिसाइड एंड एनकाइमा, बिसाइड, अ, जो बिल्कुल, अ, बिसाइड हो, मतलब जो जैसे, अ, कोई भी लिविंग सेल है, ठीक है, तो उसके बिसाइडली मतलब जो प्रेजेंट होता है, ठीक है, जो पीछे रह के अपना फंक्शन करता है, जो बिसाइड रहता है, उसे कहा जाता है parenchyma. ठीक है, जो बिसाइड फिलिंग करता है, जैसे कोई, जैसे कोई लीफ है, ठीक है, तो उसके बचे हुए पार्ट में जो इनफिलिंग करता है, जो बिसाइड, अ, फिलिंग करता है, उसे कहा गया है parenchyma. ठीक है, इसलिए इसका नेम, अ, इसको दिया गया है parenchyma, बिसाइड फिलिंग। ठीक है, तो ये क्या होता है, तो parenchyma is the living cells. क्या होती है ये, ये लिविंग सेल्स होती हैं and possesses the power of division. ये जो parenchyma सेल्स होती हैं ये, ये लिविंग सेल्स होती हैं और इनमें पावर होती है डिवीजन की। So they are the living cells and they possesses the power of division. ठीक है, अब प्लांट में, अ, ऐसी बहुत सी सेल्स होती हैं जो कि डिवाइड होती भी हैं और जो नहीं डिवाइड होती हैं। मेरिस्टेम है, मेरिस्टेम जो होती हैं वो डिवाइड होती हैं, ठीक है, और उसी तरीके से parenchyma जो होती हैं वो भी, अ, डिवीज़न ऑफ, अ, पावर डिवीज़न का रखते हैं। ठीक है, not shape, तो इनका शेप जो होता है वो राउंड होता है और आइसोडायमेट्रिक एंड ओवल। ठीक है, तो इनका शेप राउंड भी होता है, राउंड के साथ ओवल भी होता है और पॉलीगोनल भी होता है, और ये आइसोडायमेट्रिक होती हैं। आइसोडायमेट्रिक मतलब ये है, अगर ये सेल्स, अ, ये सेल्स जिस एरिया में प्रेजेंट होंगी वहाँ पे ये इक्वली एक्सपेंड होगी, मतलब इनका जो डायमीटर होगा वो इक्वल होगा, चाहे वो, अ, लीफ की अपर साइड हो या लोअर साइड, उनका जो डायमीटर है वो बिल्कुल सेम रहता है। ठीक है, now third point, thin cell wall with dense cytoplasm. Uh, इन, uh, इनकी जो सेल्स होती हैं उनकी जो सेल वॉल होती है बहुत ही थिन होती है और बहुत ज़्यादा उसके अंदर साइटोप्लाज्म भी प्रेजेंट होता है, और साइटोप्लाज्म के साथ साथ उनके अंदर एक स्मॉल न्यूक्लियस भी होता है। मतलब लाइक ए सिंपल सेल, जैसे एक सिंपल सेल में, अ, जैसे सिंपल सेल है तो उसके आसपास हमारी सेल वॉल भी होती है, उसके अंदर न्यूक्लियस भी होता है छोटा सा, और आसपास, अम, साइटोप्लाज्म भी होता है। उसी तरीके से इनमें भी, अ, थिन सेल वॉल होती है with dense cytoplasm and small nucleus, ठीक है। Now fourth point, loosely packed cell. ये प्लांट की लूजली पैक्ड सेल्स होती हैं, मतलब ये बहुत ही कंडेंस नहीं होती हैं, इनके बीच में हल्का हल्का बिल्कुल स्मॉल स्मॉल इनमें स्पेस प्रेजेंट होता है, जिसकी वजह से ये लूजली पैक्ड होती हैं। अब इनका, अब ये होती कहाँ पे हैं, तो इनका नाम क्या है, इनका नाम है लिविंग सेल्स, मतलब ऐसी सेल्स जो लिविंग हो, जो वर्क करती हो, जो डिवीजन करती हो, ठीक है। अब प्लांट्स के वो पार्ट जो वर्क करते हैं, जो, अ, बहुत सी टाइप की, अ, प्रोसेस करते हैं, डिफरेंट डिफरेंट प्रोसेस करते हैं, और जहाँ करते हैं वहाँ पे ही ये लिविंग सेल प्रेजेंट होती हैं। जैसे प्लांट है तो प्लांट की, अ, लाइक लीव्स में, रूट में, स्टेम में, जैसे प्लांट की लीव है तो प्लांट की लीव में फोटोसिंथेसिस होता है, तो फोटोसिंथेसिस होने के लिए हमें वहाँ पे लिविंग सेल्स चाहिए होती हैं, तो वहाँ पे लिविंग सेल्स जो होती हैं वो प्रेजेंट होती हैं, ठीक है। और रूट्स में होती है। अब रूट्स में यहाँ पे इसलिए होती है because रूट जो होती है वाटर का इंटेक करती है, ठीक है, सॉइल से ना, इसी वजह से इनका ऑक्यूरेंस जो होता है वो रूट में होता है, लीव्स में होता है, स्टेम में होता है और फ्लावर्स में होता है, ठीक है। <clears throat> अब हम पढ़ेंगे इनके फंक्शंस के बारे में, इनका फंक्शन क्या होता है। तो their function is to serve as packaging tissue. इनका फंक्शन होता है कि ये, अ, वर्क करें एज ए पैकेजिंग टिश्यू, ये मटेरियल्स को पैकेज करके रखती हैं, ठीक है। अब ये लिविंग सेल है तो लिविंग सेल के अंदर जब, अ, कोई मटेरियल पैक होकर रखे, रखा जाएगा तो वो मटेरियल जो होगा वो ख़राब नहीं होगा, बिकॉज ये लिविंग सेल्स हैं, ठीक है। और इसी तरीके से ये फूड को भी स्टोर करती हैं। नाउ लास्ट पॉइंट, ये मेटाबॉलिकली एक्टिव होती है। अब कोई सेल लिविंग है तो वो मेटाबॉलिकली एक्टिव तो वैसे भी होती है, ठीक है। अब हम बात करेंगे अपने नेक्स्ट टिश्यू के बारे में जो कि है कॉलेनकाइमा, ठीक है। कॉलेनकाइमा, कॉला, कॉल मतलब ग्लू, एक ऐसा टिश्यू जो ग्लू टाइप होता है, मतलब जो सेल्स को, आ, ग्लू की हेल्प से, आ, कनेक्ट रखता है, ठीक है, उसे कहा गया है कॉलेनकाइमा। इसका मतलब ये है कि एक, आ, ऐसा टिश्यू जो, आ, ग्लू का काम करता है, ठीक है। इसका फर्स्ट पॉइंट क्या है, आ, ऑल्सो कंटेन लिविंग सेल, इसमें लिविंग सेल्स भी होती हैं लाइक पैरेन्काइमा, पैरेन्काइमा की तरह इसमें लिविंग सेल्स भी प्रेजेंट होती हैं, ठीक है।
मतलब ये उतना लिविंग नहीं होता जितना हमारा parenchyma होता है, बट ये हाँ लिविंग थोड़ा होता है, मतलब ये कुछ फंक्शंस एज parenchyma कर लेता है, ठीक है। Now second point, have extra deposition of cellulose. इसमें सेलुलोज सबसे ज़्यादा प्रेजेंट होता है और कहाँ पे होता है, इसके कॉर्नर। जैसे ये हमारी सेल है, ठीक है, जैसे ये हमारा एक collenchyma का सेल है, तो इसकी ये जो कॉर्नर होते हैं सेल के, ये जो कॉर्नर है यहाँ पे सबसे ज़्यादा प्रेजेंट होता है सेलुलोज। तो ये क्वेश्चन आता भी है कि collenchyma में सबसे ज़्यादा कौन सा मटेरियल प्रेजेंट होता है, तो वो हमारा होता है सेलुलोज, ठीक है। नाउ थर्ड पॉइंट, इनका ऑक्यूरेंस। ऑक्यूरेंस क्या है यहाँ पे, तो लोकेटेड ऑन हाइपोडर्मिस, ये हाइपोडर्मिस पे मोस्टली प्रेजेंट होते हैं और लीफ की मिड रिब पे। जैसे लीफ होती है तो लीफ की जो मेन रिब होती है बीच की, मिड रिब, यहाँ पे मिड रिब में मोस्टली ये हमको मिल जाते हैं। कौन, collenchyma, ठीक है। अब देखेंगे इनका फंक्शन। फंक्शन कैसा होता है, तो ये एक्ट करते हैं एज ए मैकेनिकल टिश्यू। ये एक्ट करते हैं एज ए मैकेनिकल, मतलब जो, अ, मोस्टली, अ, सेल की एक्टिविटी को कंट्रोल रखता है, वर्क करता है, उन्हें कहा गया है मैकेनिकल टिश्यू। तो ये क्या है, ये एक टाइम का वर्किंग टिश्यू है जो सेल्स को आपस में पैक्ड रखता है, ठीक है, और ये प्लांट को सपोर्ट भी देता है, ठीक है, प्रोवाइड सपोर्ट। तो ये इसके दो, अ, मेन फंक्शंस थे। और इसका ऑकरेंस क्या होता है, इसका ऑकरेंस जो होता है वो हाइपोडर्मिस और मिडरिब में होता है, ठीक है। अब हम बात करेंगे अपने थर्ड टाइप के टिश्यू की, जो कि है sclerenchyma. नाउ sclerenchyma, ठीक है, इसका मीन क्या होता है, स्क्लेरस। तो ये जो वर्ड sclerenchyma है इसको लिया गया है स्क्लेरस से, जिसका मतलब होता है हार्ड, मतलब एक हार्ड टिश्यू जो बहुत ही हार्ड होता है, ठीक है। इसका मेन पॉइंट क्या है, डेड सेल। Sclerenchyma मतलब होता है डेड सेल, जिसमें डेड सेल प्रेजेंट होती है। और डेड सेल जो होती हैं वो हमेशा, आ, कोई भी, आ, फ्रूट में प्रेजेंट तब होती हैं जब वो अनरिप होता है, जब वो पकाने होता होता है, जब वो कच्चा होता है, जब वो पकने वाला होता है, तो उस टाइम जब आप फ्रूट चेक करते हो, अगर फ्रूट बहुत टाइट टाइट टाइप होता है तो मतलब ये है कि उस फ्रूट में sclerenchyma टिश्यू जो है वो प्रेजेंट है, ठीक है। इसलिए उस टाइम वो टिश्यू होता है वो हार्ड होता है, वो, वो जो फ्रूट है वो हार्ड होता है और उस, उसमें डेड सेल प्रेजेंट होती हैं, ठीक है। तो इसमें मोस्टली इनका अगर आपको इनको, अ, रिकॉग्नाइज करना है कि, अ, उस फ्रूट में पर्टिकुलर उस फ्रूट में डेड सेल्स प्रेजेंट है कि नहीं है, या उसमें sclerenchyma इस टाइम है कि नहीं है, तो अगर वो टिश्यू मतलब वो, अ, जो फ्रूट है वो हार्ड है तो मतलब उसमें ये टिश्यू प्रेजेंट है, ठीक है। Now second point is that protoplasm is devoid, उसमें प्रोटोप्लाज्म बिल्कुल नहीं होता बिकॉज हार्ड है। अगर उसमें प्रोटोप्लाज्म होगा तो टिश्यू हार्ड नहीं कहलाएगा, उसको हम लिविंग बोलेंगे, ठीक है, because living cell only possesses protoplasm और साइटोप्लाज्म, ठीक है। Now third point, cells are thickened due to lignin. इनकी सेल्स जो होती हैं, मतलब इनकी जो सेल वॉल होती है वो बहुत ही मोटी मोटी होती हैं, बहुत थिकेंड होती हैं। क्यों? क्योंकि उनकी सेल वॉल के बाहर लिग्निन प्रेजेंट होता है। लिग्निन जो होता है बहुत ही हार्ड मटेरियल होता है, जिसकी वजह से ये सेल्स बहुत ही, अ, हार्ड टाइप होती है नेचर में, ठीक है। Now last point, last point is that, uh, cells जो होती हैं वो क्लोजली पैक्ड रहती हैं, ठीक है। हार्ड सेल हैं, क्लोजली पैक्ड रहती हैं, डेड होती हैं। सेल वॉल जो होती है मोस्टली बनी होती है लिग्निन की, ठीक है, और प्लांट्स को सपोर्ट भी करते हैं। तो ये था हमारा डिस्कशन अपने लास्ट टिश्यू के बारे में, और आई होप आपको, अ, इस वीडियो में बहुत, अ, समझ में आया होगा। अब हम बात करेंगे अपने नेक्स्ट, अ, पार्ट के बारे में। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।